गनेश जी की कहानी उनकी मा पार्वती जी से शुरू होती है। पार्वती जी ने नहाते समय अपने शरीर के उप्टन से एक बालक को बनाया और उसे जीवन दिया। नाम रखा गनेश। जब उनके पती शिव जी लोटे और गनेश जी ने उन्हें प्रवेश से रोका, तो शिव जी ने क्रोधित होकर उसका सिर काट दिया। पार्वती जी के दुखी होने पर शिव जी ने वादा किया कि गनेश जी को जीवित करेंगे। उन्होंने गणेश जी के सिर को एक हाथी के सिर से बदल दिया। इस प्रकार गणेश जी बन गए शुभारंभ के देवता, बाधा हरने वाले और ज्यान और कला के सनरक्षक।